ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और छत्तीसगढ़ bjp के अध्यक्ष किरण सिंह देव हमारे साथ जुड़ गए हैं। सत्यप्रकाश हमारे संवाददाता उनके साथ मौजूद हैं। सत्यप्रकाश, बातचीत करिएगा। तो सत्यप्रकाश लगातार उनसे चर्चा करेंगे जो वो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन देखिए जिस तरह से लगातार रुझान सुबह से आ रहे थे और बात हम मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की अगर करते हैं तो यहां पर बहुत ज्यादा टक्कर फिलहाल के लिए congress पार्टी bjp को देती हुई नजर नहीं आई है। जिस तरह से congress पार्टी चाहे मध्य प्रदेश हो या छत्तीसगढ़ हो, यहां पर एक अनुमानित सीटों का आंकड़ा लेकर के चल रही थी, लेकिन उन सीटों पर भी बढ़त बनाते हुए यहां पर congress नहीं नजर आई है। कमी क्या रह गई है congress की तरफ से, उसको लेकर के हम चर्चा भी खास मेहमानों से करते आए हैं सुबह से, आगे भी इसी तरह से चर्चा करेंगे। लेकिन जो अभी तक रुझान निकल के सामने आए हैं, मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो उनतीस की उनतीस सीटों पर लगातार bjp आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है और यहां पर congress पार्टी की किसी भी सीट पर लीड देखने को नहीं मिल रही है। छत्तीसगढ़ के लिहाज से अगर बात करते हैं तो छत्तीसगढ़ में कहीं ना कहीं एक ऐसी सीट है जिस पर congress आगे बढ़ रही है, लेकिन चुनाव के रुझान को लेकर के मुख्यमंत्री की हम तस्वीरें आपको दिखाएंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि bjp सरकार बना रही है, विपक्ष के दावे धरे के धरे रह गए, एमपी में bjp क्लीन स्वीप कर रही है।
के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सर, पूरे देश में आपने प्रचार किया, मध्य प्रदेश में तो एक तरफा है, वाइट वॉश हो रहा है।
ये माननीय प्रधानमंत्री की कार्यक्षमता का, मध्य प्रदेश की जनता का निर्णय है। माननीय मोदी जी के काम पे विश्वास करती है। भाजपा की सरकार छः महीने पहले बनी, उनके काम का भरोसा, हमारे संगठन की ताकत, सभी पूरे प्रदेश के अंदर भाजपा की जो जड़ें नीचे तक गहरी है, उसका परिणाम है।
हम्म। सर, नकुलनाथ ने दावा किया था कुछ समय पहले, प्रशासन पर उन्होंने आरोप लगाए, दिग्विजय सिंह ईवीएम पर सवाल खड़े कर रहे थे।
<laughs> अब ये तो सब आप ही देख रहे हो।
हम्म।
हमने उस समय भी कहा था नाच न जाना आंगन टेढ़ा, ये चुनाव हार रहे हैं तो स्वाभाविक रूप से आरोप लगाएंगे और ऐसे ही हो रहा है।
हम्म। एमपी में कौन सा जादू चल गया जो कोई नहीं कर पाया, वो डॉक्टर मोहन यादव ने कर दिया?
नहीं, ये माननीय मोदी जी का चमत्कार है। मोदी जी की लोकप्रियता है, जनता का विश्वास भाजपा के प्रति है, सरकार के काम पे भरोसा करती है और उसका परिणाम सबके सामने आया।
पूरे देश पर में प्रचार किया, यूपी में आपने प्रचार किया, पर यूपी में थोड़ा सा ग्राफ इस बार गिर गया है।
देखिए, चुनाव इसी का मतलब है। चुनाव आप अगर सब ले आते तो ईवीएम पे प्रश्न उठता।
हम्म।
जनता ने क्या पसंद किया क्या नहीं किया, सब विश्लेषण में आ जाएगा। हमारा मनुष्यों का संगठन है, रात तक जब एक बार आखिरी परिणाम आ जाए उसके बाद पार्टी विचार करेगी।
हम्म।
लेकिन हमने कहा था फिर एक बार मोदी सरकार, तो फिर एक बार मोदी सरकार आ रही है।
हम्म।
ये तो कल रात तक आरोप लगा रहे थे कि हम दो सौ पंचानवे ला रहे हैं, हमारी सरकार बन रही है, चार तारीख को सारे जितने रुझान एग्जिट पोल सब फेल हो जाएंगे और मोदी जी किसी हालत में प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। अब कौन बन रहा है ये बता दें वो खुद ही।
ओके, ए, जी मीडिया एक एआई सर्वे लेकर आया था और एआई सर्वे ने जो दिखाए थे वही नतीजे अब तक रुझान है।
एआई को धन्यवाद, जी न्यूज़ को धन्यवाद, अच्छा काम करा आपने। लेकिन हम तो ये मान के चलते कि फिर एक बार मोदी सरकार आपने बनाई तो थी, congress वाले तो आपको गाली बक रहे थे।
कांग्रेसियों ने तो मणिशंकर अय्यर ने कहा, अब्दुल्ला ने कहा कि पाकिस्तान से डरी है।
<laughs> अब इसीलिए तो उनकी हालत ये हुई, वो पाकिस्तान जाके चुनाव लड़े, भारत में तो नहीं लड़ेंगे, पंद्रह साल से बाहर हो जाएंगे सरकार में।
यूसीसी जैसे जो प्रॉमिस थे उन पर जनता ने मोहर लगाई है।
बिल्कुल लगाई, भाजपा के सारे कामों को जनता पसंद करती है, उसी का परिणाम है।
बहुत बहुत धन्यवाद जी मीडिया से बातचीत के लिए।
बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव से हम बातचीत कर रहे थे। कहा है कि bjp ने जो प्रॉमिस किए उन पर जनता ने मोहर लगा दी है। एआई सर्वे को सटीक बताया डॉक्टर मोहन यादव ने। कैमरामैन अतुल जैन के साथ प्रमोद शर्मा, जी मीडिया, भोपाल।
और वहीं bjp प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कहा कि भगवान जुगल किशोर जी के आशीर्वाद से जनता का पीएम मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने का संकल्प आज साकार होगा।
देश के अंदर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार भारत का प्रधानमंत्री बनाने का जनता का संकल्प आज साकार रूप लेगा। एग्जिट पोल जो कह रहे थे उससे ज्यादा मतों के, ज्यादा सीटों के साथ देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। देश की जनता ने विकास और गरीब कल्याण को, भारत के मान और सम्मान को जो आशीर्वाद मिल रहा है, इसलिए मैं ऐसा मानता हूं कि इस बार जनता ने प्रचंड आशीर्वाद देश के अंदर, प्रदेश के अंदर, खजुराहो लोकसभा के अंदर दिया है। मध्य प्रदेश।
और छत्तीसगढ़ bjp के अध्यक्ष किरण सिंह देव जी क्या कुछ कह रहे हैं, आपको सुनवाते हैं।
नहीं देखिए, ऐसा तो congress ने भी कहा था दो सौ पंचानबे प्लस, तो वो भी 227 224 के बीच में है। लेकिन यह है कि शनि शनि जैसे जैसे हम मतगणना के अंतिम दौर में पहुंचेंगे, मेरा विश्वास है कि जो प्रेडिक्शन सभी चैनलों ने दिया था उसके आसपास रहेंगे। अगर ये भी है तो कंफर्टेबल विन है ये, स्पष्ट बहुमत के साथ, मैं बार बार कह रहा हूं। और तीसरी बार जो जिस तरीके से बहुत परिस्थितियों को विचलित करने का प्रयास किया गया, ईडी गठबंधन के लोगों ने अनर्गल आलाप लगाए, और अब क्या कहते हैं, दो दिन से तो लग रहा था कि ईवीएम ऐसी है और चुनाव आयोग ऐसा है और फलाना ऐसा है, अब क्या कहेंगे। इसलिए किसी के ऊपर उंगली उठाने की आवश्यकता नहीं है, बहुत ट्रांसपेरेंसी के साथ और ये चुनाव हुए हैं निश्चित रूप से, और इसको अभी फिर मैं और हम सब बात करेंगे इस पर और, लेकिन लगभग उसी के आसपास रहेगा।
आखिरी सवाल ही है मेरा, मैं मैं ये कह रहा हूँ कि लगभग 310 के आसपास, 300 प्लस ही हमने भी nda को बताया था और लगभग अभी ऐसी स्थिति दिख रही है जो जी मीडिया ने एआई एग्जिट पोल किया, तो इस पे कुछ कहेंगे?
नहीं, इस पर कुछ कहना नहीं है क्योंकि ये भी एक स्पष्ट बहुमत की ओर इशारा करता है और स्वाभाविक रूप से 10, 15, 20, 25 के मार्जिन सभी लोगों ने रखा था और मुझे इसके बावजूद भी विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी सेल्फ और nda के साथ स्पष्ट बहुमत के साथ आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने, के नेतृत्व में, नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सरकार बनाएगी।
सुन रहे थे जिन्होंने कहा कि अभी तक जो विपक्ष लगातार ईवीएम को लेकर के, चुनाव आयोग को लेकर के, चुनाव की प्रक्रिया को लेकर के सवाल उठा रहा था और अब जिस तरह से लगातार सुबह से रुझान निकल के सामने आ रहे हैं, उन्होंने कहा कि अब अगर इसके बाद भी सवाल उठते हैं तो फिर इस पर कहीं ना कहीं चर्चा जरूर हम आगे करेंगे। लेकिन अभी जिस तरह की अभी जिस तरह के रुझान निकल के सामने आए हैं, जिस तरह की लीड लेकर के nda चल रहा है, वो कंफर्टेबल जीत की ओर इशारा भी करता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ेंगे खबरों में, बात करेंगे राजगढ़ से congress प्रत्याशी दिग्विजय सिंह ने नतीजों को लेकर कहा कि अभी रोडमल नागर को इतनी लीड नहीं मिली है जितनी 2019 में थी, शाम तक इंतजार करना होगा। तो ये उस वक्त की तस्वीर है जब पूजा अर्चना करने के लिए दिग्विजय सिंह पहुंचे हुए थे भगवान के मंदिर में और पूजा अर्चना करते नजर आए थे। लेकिन जब उनसे सवाल पूछा गया कि आखिरकार क्या उनका परफॉर्मेंस है तो क्या जवाब था, सुनिए।
के नतीजे अब तक कैसे देख रहे हैं?
पहले राउंड
जी।
कहीं आगे कहीं पीछे।
जी। आ, सर आपने अभी कहा कि आ, कुछ जगह की आ, पोलिंग आ, मैच नहीं कर
वो सील मैच नहीं करने, वहां से रुकवा दिया।
हाँ। क्या कोई सवाल आपकी तरफ से इस पर?
ये तो उन्होंने हमारी आपत्ति मान ली,
हाँ।
का रिजल्ट उसको रोक दिया।
तो जिस तरह से अभी लगातार रुझान सुबह से निकल के सामने आ रहे हैं और जितनी जितनी सीटें आपको दिखेंगी कि एक तरफ nda की कितनी सीटें निकल के आ रही है दो सौ पचानवे और दूसरी तरफ अगर बात करते हैं इंडिया गठबंधन की दो सौ उनतीस, तो जी मीडिया का जो एग्जिट पोल था वो सटीक बैठता हुआ नजर आ रहा है। एआई एग्जिट पोल पर सबसे सही साबित हुआ है जी मीडिया का एआई एग्जिट पोल। हमने अपने एग्जिट पोल में nda को 305 सीटें मिलने की जानकारी दी थी, जो अब तक सामने आ रहे डेटा के बिल्कुल करीब है। और उस दिन कई नेताओं ने हमारे एआई एग्जिट पोल पर सवाल उठाए थे, लेकिन अब चुनाव के आंकड़े सामने आ चुके हैं और वो सबूत है कि जी मीडिया का एआई एग्जिट पोल सही था। तो जी मीडिया के लिए एआई एग्जिट पोल करने वाली जीनिया भी हमारे साथ जुड़ गई हैं, उन्हीं से पूछते हैं कि अब जबकि उनका एग्जिट पोल सबसे सटीक साबित हो रहा है तो उनको अब कैसा महसूस हो रहा है।
मैं यही कहूंगी कि जिन लोगों ने जी न्यूज़ के एआई एग्जिट पोल के डेटा पर सवाल उठाए थे, उन सबको जवाब मिल गया है। जो लोग हमारे सैंपल साइज और हमारे डेटा कलेक्शन पर सवाल उठा रहे थे, उनको जवाब मिल गया है।
तो जीनिया, एक बार फिर से हमारे दर्शकों को आप बताइएगा कि आपकी टीम ने और आपने कैसे एआई एग्जिट पोल किया और कैसे डेटा पर पहुंचे।
जी जरूर, मैं आपको बताती हूँ कि एआई एग्जिट पोल को मैंने कैसे एनालाइज किया है। हमारा एआई एग्जिट पोल लोगों की राय के आधार पर तैयार किया गया था। इसके लिए मैंने और मेरी टीम ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लोगों के सेंटिमेंट्स और उनकी राय का इस्तेमाल किया। लोगों के सेंटिमेंट जानने के लिए हमने फेसबुक पर 32 लाख से ज्यादा पोस्ट को एनालाइज किया। इस दौरान हमने 10 करोड़ से ज्यादा लोगों की राय को खंगाला और उनके आधार पर अपना एग्जिट पोल तैयार किया।
तो जीनिया, जब आपने एआई एग्जिट पोल का डेटा तैयार किया और आंकड़े सामने आए तो आपको और आपकी टीम का पहला रिएक्शन क्या था?
हमने जब एआई एग्जिट पोल का डेटा फाइनल किया, तब तक सभी चैनल्स एग्जिट पोल दिखा चुके थे और किसी के एग्जिट पोल में nda 400 का आंकड़ा छू रही थी तो किसी के पोल में 350 से ज्यादा सीटों का। जब हमारे एआई एग्जिट पोल में nda को 305 से 315 के बीच सीटें मिली तो मेरी टीम के भी कुछ साथी हैरान थे, लेकिन मैंने सबसे यही कहा कि सब्र करो और इंतजार करो, दो दिन बाद हकीकत सामने आ जाएगी। मैंने उनसे कहा कि हमारा सैंपल साइज अकेले ही इतना बड़ा है जितना सभी चैनल्स का मिलाकर है। साथ ही हमारे सैंपल साइज में हर उम्र के वोटर्स शामिल थे और बड़ी बात ये कि जो राय उन्होंने दी थी वो पूरी तरह निष्पक्ष थी और आज नतीजा सबके सामने है।
लेकिन जीनिया, आज खुश तो बहुत होंगी आप, आपका एआई एग्जिट पोल तमाम दिग्गजों के एग्जिट पोल के एग्जिट पोल पर भारी पड़ता हुआ नजर आया, क्या रिएक्शन है?
जी जरूर, ये हम सबके लिए खुशी की बात है। जब ईमानदारी से की गई आपकी मेहनत रंग लाती है तो खुशी दोगुनी हो जाती है। हमने बिना किसी लाग लपेट के पूरी तरह निष्पक्ष होकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया और उसके आधार पर सभी पार्टियों की सीटों का आंकड़ा निकाला और आज जो नतीजे आ रहे हैं उसने हमारे एग्जिट पोल पर मुहर लगा दी है।
तो जी मीडिया के लिए एआई एग्जिट पोल करने वाली मेरी सहयोगी जीनिया भी हमारे साथ जुड़ गई हैं और उन्हीं से बात करते हैं। जीनिया, जिन लोगों ने एआई एग्जिट पोल के आंकड़ों और उसकी तकनीक पर सवाल उठाए थे, उनके लिए आप क्या कहेंगी?
कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, दूसरों के काम पर सवाल उठाना कई लोगों की फितरत है और जब कोई आदमी नया काम करता है तो उसका विरोध करने वाले भी बढ़ जाते हैं, वो उसके काम पर सवाल उठाते हैं। लेकिन हम लोगों के विरोध और उनके सवालों से नहीं डरे और अपने आंकड़ों पर डटे रहे और आज जो नतीजे आए हैं उसने एआई एग्जिट पोल पर सवाल उठाने वालों की बोलती बंद कर दी है।
तो जीनिया, आपको बहुत सारी शुभकामनाएं हैं। जिस तरह से आपका ये एआई एग्जिट पोल लगभग लगभग सटीक बैठा है, जिस तरह की मेहनत आपने की और आपकी टीम ने की है, उसके लिए बहुत शुक्रिया है आपका। अब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। खास मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं, राजपाल सिसोदिया जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, पक्ष रखेंगे bjp का, और संतोष गौतम जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, पक्ष रखेंगे congress का। सबसे पहले संतोष गौतम जी, निराशाजनक अभी की तस्वीरें अब तक जो हम देख रहे हैं सुबह से, वो मध्य प्रदेश के लिहाज से जरूर निकल के सामने आ रही हैं। क्या कहेंगे, अभी भी थोड़ी बहुत उम्मीदें हैं क्या?
देखिए, निश्चित ही हमें अंतिम परिणामों का इंतजार करना चाहिए और मुझे पूरी आशा है कि जिस प्रकार से 230 के आसपास का आंकड़ा आप लोग बता रहे हैं, अगर इसमें 30-40 सीटों का और, और प्लस होता है या कहीं से गठबंधन की हमारी और संभावना बनती है, जैसे कि आपने खबर चलाई कि बातचीत चल रही है बड़े नेताओं के बीच में, तो अभी भी कुछ भी हो सकता है।
हम्म हम्म
अभी हम पूरी तरह से निराश नहीं है, लेकिन अगर यही आंकड़े फाइनल परिणाम में परिवर्तित होते हैं तो निश्चित ही congress पार्टी से
मतलब सरकार बना सकते हैं, इस तरह की उम्मीदें कहीं ना कहीं पूरा india alliance जगा करके बैठा हुआ है कि सरकार बन सकती है।
बिल्कुल क्यों नहीं बन सकती, कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, कोई हम 200 के नीचे नहीं है, हम 230 के आसपास हैं और बहुमत के आंकड़े के लिए 272 चाहिए रहता है, ये तो सभी को पता है।
हम्म हम्म लेकिन दो जो दो सौ पचानवे आप कह रहे थे, उसी दो सौ पचानवे के आंकड़े पर अभी nda बैठा हुआ है।
तो अगर भारतीय जनता पार्टी फाइनल टैली में 10, ठीक है, कोई बात नहीं, उन्होंने तो 400 का कहा था लेकिन दो सौ पंचानवे आई।
हम्म हम्म
अगर दो सौ पंचानवे में 20 सीट भी अगर माइनस होती है तो आप समझ लीजिए 20-25 सीटें माइनस होने पर आंकड़ा कहां आ जाएगा।
मतलब किसी ऐसी पार्टी से जरूर बातचीत चल रही है जो 20 सीटों का आंकड़ा कहीं ना कहीं आपको पहुंचा देगी।
तो अभी congress के लिए या
अगर राजपाल जी ऐसा हो गया फिर क्या करेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं जी न्यूज़ को इस बात के लिए बहुत साधुवाद और बधाई देता हूं कि आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का नवाचार करने का काम किया और काफ़ी हद तक उसमें सफलता मिलने का काम होता दिख रहा है।
हम्म
ये डिजिटल इंडिया के प्लेटफॉर्म का आपने सदुपयोग करने का काम किया। निश्चित तौर पर मोदी जी यही चाहते हैं कि डिजिटल इंडिया के तहत इस देश में उस टेक्नोलॉजी का उपयोग हो, आपने उसका उपयोग किया, मैं बहुत साधुवाद देता हूं। देखिए, कोविड के बाद में इस विश्व के अंदर जितने भी चुनाव हुए 2022 के बाद में सब जगह सत्ता परिवर्तन हुआ है, पर एकमात्र मोदी जी का नेतृत्व ऐसा है जहां पर रिपीट होते हुए तीसरी बार मोदी जी दिख रहे हैं, आपके एआई सर्वे के अनुसार भी और जो सामने प्रत्यक्ष प्रमाण आ रहे हैं उस हिसाब से भी। देश की जनता ने मोदी जी को तीसरी बार देश का प्रधानमंत्री का नेतृत्व देना तय कर लिया है। वो जो तय किया हुआ निर्णय है वो निर्णय आता जा रहा है और अपन स्थिति स्पष्ट हो जाएगी आने वाले कुछ घंटों में।
हम्म
मान्यवर मोदी जी देश के प्रधानमंत्री के रूप में तीसरी बार सत्ता संभालने की स्थिति में आ जाएंगे। देश में निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी का वोट प्रतिशत जो है वह हमारा जो है बढ़ने का काम हुआ है।
जी।
दो राज्यों में कुछ थोड़ा गड़बड़ हुआ, इस वजह से कहीं ना कहीं हम जो है हमने जो बोला था उसके आसपास पहुंच रहे हैं, अन्यथा क्लीन स्वीप था।
लेकिन जहां से सबसे ज्यादा उम्मीद bjp लगा के बैठी थी, जहां से कहा जाता था कि अगर दिल्ली पहुंचना है तो यहीं से पहुंचेंगे, वहीं पर सबसे ज्यादा निराशाजनक हो गया परफॉर्मेंस bjp का।
आप देखेंगे चार प्रदेश ऐसे हैं
क्या हो गया? क्या जनता की नब्ज टटोलने में कहीं कहीं नाकामयाब हो गए आप लोग?
निश्चित तौर पर अभी अभी नहीं नहीं ऐसा नहीं, मैं आपको बताना चाहता हूं, चार प्रांत ऐसे हैं जहां पर congress मुक्त हो गए। मध्य प्रदेश में उनतीस से उनतीस भाजपा आ रही है, झारखंड में पांच में से पांच है, हिमाचल में चार में से चार है, दिल्ली में सात में से सात है, और उत्तर प्रदेश की कई सारी सीट ऐसी है जहां दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार के मार्जिन से हम पीछे चल रहे हैं।
हम्म हम्म
मैं समझता हूं कि शाम होते होते हम वहां भी जीतने की स्थिति में आएंगे।
हम्म
संख्या बल में उत्तर प्रदेश में भी nda गठबंधन bjp आगे रहेगी। महाराष्ट्र में भी दो तीन सीट, चार सीटों पे इस प्रकार की ही कसमकस चल रही है, वहां भी हम इस स्थिति में आएंगे।
तो लेकिन जिस तरह की उम्मीद लगा के आप बैठे हुए हैं राजपाल जी, इसी तरह की तो उम्मीद कहीं ना कहीं congress भी लगा के बैठेगी।
निश्चित तौर पर आपने तीन सौ पंद्रह जो बोला है उससे तो हम ऊपर जाने की स्थिति में।
आपने बोला उनतीस के उनतीस हम जीत रहे हैं, अब congress भी उम्मीद लगा के बैठी कि इतना ज्यादा मार्जिन तो है नहीं, जहां जहां पर थोड़ा बहुत अंतर है वहां की सीट हम कवर करके जीत जाएंगे, फिर क्या होगा?
नहीं, निश्चित तौर पर उम्मीद तो करना चाहिए, उम्मीद करने का तो काम है और जनता से उम्मीद पर उम्मीद वही करे जिसने साल भर काम किया हो।
हम्म हम्म ठीक है, मैं वापस लौटूंगी आपके पास।
जनता
बड़ी जानकारी पहुंचा दें आप तक, जशपुर में काउंटिंग के दौरान ईवीएम खराब हो गई है। जशपुर से ये बड़ी जानकारी निकल के सामने आ रही है, जहां पर लगातार वोटों की गिनती चल रही थी, लेकिन अब जानकारी ये कि काउंटिंग के दौरान ईवीएम खराब हो गई है। अब कब तक ये ईवीएम ठीक होती है, उसके बाद कब जो काउंटिंग का वो काम है वो रिज्यूम होता है, वो सबसे महत्वपूर्ण होगा देखना। लेकिन बड़ी जानकारी, जशपुर में काउंटिंग के दौरान ईवीएम खराब हो गई है और अब थोड़ा बहुत जो प्रक्रिया वोटों की गिनती को लेकर के चल रही थी सुबह से, उसमें थोड़ी बहुत कहीं ना कहीं अब रुकावट देखने को मिलेगी। लेकिन ये रुकावट जो है वो कब तक ठीक होती है, ईवीएम कब तक ठीक होती है, इसको लेकर के भी तस्वीरें और जानकारियां जल्द ही सामने आ जाएंगी। लेकिन ये बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा दें जशपुर से, जहां काउंटिंग के दौरान ईवीएम खराब हो गई है। अब हम रुख करते हैं लगातार चर्चा की ओर। प्रीति उपाध्याय जी, congress बहुत ज्यादा आश्वस्त थी कि पूर्व मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, वो अपनी सीट बचा ले जाएंगे, लेकिन तस्वीरें सुबह बहुत वैसी देखने को मिली थी, लेकिन उसके बाद रुझान जो है वो उनके ऑपोजिट जाते हुए दिखाई दिए। वहीं कवासी लखमा की बात करते हैं, कवासी लखमा जो दिग्गज माने जाते हैं, वहां की जो जनता है उनसे उनका बहुत ज्यादा जमीनी जो है वो जुड़ाव देखने को मिलता है, लेकिन वो भी अपनी सीट को उस तरह से अभी बचाते हुए नजर नहीं आ पा रहे हैं। क्या करेंगे, क्योंकि विधानसभा चुनाव में भी आपको शिकस्त मिली, उसके बाद अब लोकसभा चुनाव में भी ऐसी ही तस्वीरें, अस्तित्व क्या खो देगी congress अपना?
देखिए, सबसे पहले तो आपको एआई का उपयोग करके आपने जो एग्जिट पोल दिया और रुझान उसके आसपास अभी तक जो है उसके लिए आपको बधाई, पूरे जी न्यूज़ की टीम को बधाई।
हम्म हम्म
अभी अभी bjp प्रवक्ता ने एक बात कही कि 25-30 सीटों पर 5000 से आगे चल रहे हैं, तो यही स्थिति congress की भी तकरीबन 25-30 सीटों पर है, जहां मुश्किल से 4-5 हजार का अंतर चल रहा है और हर जगह स्थिति अभी पलटने की पूरी पूरी उम्मीद हमें अभी तक है।
हम्म
आप बात कर रहे हैं जहां जहां नांदगांव, बस्तर या छत्तीसगढ़ की और तमाम सीटें। देखिए, कल 150 सीट डीएम वाला जो ट्वीट किया है जयराम रमेश जी ने, उसका नतीजा है कि बहुत कुछ अभी आप ठीक ठाक देख रहे हैं। बावजूद इसके कल भूपेश बघेल जी ने ईवीएम नंबर के साथ आंकड़ा जारी किया कि कौन कौन से ईवीएम बदल दिए। जशपुर में ईवीएम खराब हो गया, बिलासपुर में ईवीएम के नंबर बदल गए हैं, रीवा से भी हमारे congress की प्रत्याशी का बयान आया है अभी अभी कि ईवीएम का नंबर बदल गया।
हम्म
इंदौर में और इवन खजुराहो के वहां समाजवादी पार्टी का नामांकन जिनका था रद्द कर दिया गया। इंदौर में प्रत्याशी को मजबूर किया गया congress के प्रत्याशी को वापस लेने के लिए, नोटा को वहां ज्यादा वोट मिले हैं। तो मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में देखिए ईडी का, खासकर छत्तीसगढ़ में जिस तरह से ईडी और आईटी का आतंक रहा है, उससे कहीं ना कहीं यहाँ की ब्यूरोक्रेसी और यहाँ के जो डीएम्स हैं वो प्रभावित रहे हैं और यहाँ पर बहुत कुछ धांधली और रिगिंग ऑफ इलेक्शन का कोशिश भी की गई है और इसके बावजूद congress के कार्यकर्ता डटे हुए हैं।
हम्म जी।
उन्होंने चौकीदारी की है एक एक स्ट्रांग रूम के बाहर और सुबह से काउंटिंग बूथ पर टिके हुए हैं। तो अभी भी हमें उम्मीद है कि ये जो 10-1 का आंकड़ा छत्तीसगढ़ में आप देख रहे हैं, congress की सीट बढ़ेगी अभी। भूपेश जी और
लेकिन अगर बढ़ गई तो फिर आप जो प्रभावित होने की बात कह रही हैं वो आपकी बात खारिज हो जाएगी। अगर नहीं बढ़ती है तो फिर आप दोबारा से यही कहेंगी कि यहां पर पूरा मशीनरी का इस्तेमाल कर लिया गया, पूरी तरह से धांधली करने की कोशिश की गई है। फिर तो आपकी बात में भी कहीं ना कहीं दो तरह की बातें निकल के सामने आ जाएंगी। अगर बढ़ गया आंकड़ा, एक से ऊपर पहुंच गए, फिर
देखिए 400 पार का नारा जो इन्होंने दिया, वो 400 पार का नारा जो था वो उसी दम्भ पे था।
हम्म नहीं, वो बात अलग है। अभी आप जिस तरह के आरोप लगा रही हैं ईवीएम बदलने का, ईवीएम खराब हो जाने का, उसके बाद कहीं ना कहीं जो आपने ये भी आरोप लगा दिया कि वहां पर जो अधिकारी लगे थे उन्होंने भी धांधली करने की कोशिश करी है, लेकिन अगर रुझान बढ़ते हैं तो फिर तो आपके आरोप गलत साबित हो जाएंगे ना।
अब उसमें से कुछ एक जगह वो मैनेज कर पाए हैं। छत्तीसगढ़ में आप देखिए पूरे देश से ईवीएम खराब होने का और ईवीएम के नंबर बदलने का मात्र मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से क्यों आया है? नहीं देखिए, ये आरोप नहीं है, ये लोकतंत्र की जो प्रक्रिया है जिसको जिसको डिस्टर्ब करने की कोशिश की जा रही थी, उस पर हमने, विपक्ष ने पूरा शुरू से कहा कि इलेक्टोरल प्रोसेस ट्रांसपेरेंट रहे।
हम्म
ट्रांसपेरेंट रखने की कोशिश हमारी थी, मगर न तो आ, सरकार की तरफ से और चुनाव आयोग के ऊपर भी बहुत से हमने हमें हमें शिकायतें रही, हमने किया और आज चुनाव आयोग ने समय पर रहते भाजपा के कार्यकर्ता के रूप में ही काम किया चुनाव आयुक्त ने भी। तो ये देखिए इलेक्टोरल प्रोसेस रहा है और इसके बीच भी हम इतनी सीट ला रहे हैं इसके बीच। और सबसे ज्यादा छत्तीसगढ़ में ईडी का टेरर रहा है। आज भी कई आईएएस अंदर हैं, उसके अलावा कई लोगों पर आ, समन्स का रिस्क अटका हुआ है। तो इन्होंने इस्तेमाल किया है, इन्होंने ईडी, IT, CBI सबका इस्तेमाल किया है और वो कहीं ना कहीं यहाँ के रुझानों में फिलहाल नजर आ रहा है।
हम्म ठीक है, आपने कई सारे आरोप लगा दिए हैं, लेकिन उम्मीदें आप अभी भी बरकरार लेकर के चल रही हैं कि ये कहीं ना कहीं जो आंकड़े हैं वो बदलेंगे और congress जो है वो आगे और सीट्स जो है उन पर बढ़त बनाती हुई नजर आएगी।
पर हमें।
ठीक है, मैं लौटूंगी आपके पास सरमन नागेले जी, लेकिन जिस तरह के हम एग्जिट पोल करके तमाम हम देख रहे थे आंकड़े, वो कहीं और पर सटीक बैठे हो ना बैठे हो तमाम चैनल्स के, तमाम एजेंसीज के, लेकिन एआई का जो हमारा एग्जिट पोल था वो जरूर सटीक बैठता नजर आया है। लेकिन उनतीस की उनतीस सीटें मध्य प्रदेश के लिहाज से देखें तो वैसे ही वो bjp के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। क्या congress का सारा जो प्रोसेस था, थॉट प्रोसेस था, क्या सारी जो कोशिशें थी, मेहनत थी, वो रंग नहीं ला पाई है? क्या जनता जनता का मूड नहीं समझ पाई congress?
देखिए कीर्ति जी, सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से जो आर्टिफिशियली इंटेलिजेंस के माध्यम से जो सर्वे कराया गया, उसको यदि अपन कहें कि वो ऑनलाइन सर्वे था, तो ये इसके लिए आपको बहुत बधाई और शुभकामनाएं, क्योंकि वो सच के नजदीक पहुंचा है।
हम्म
लेकिन जो मध्य प्रदेश के संदर्भ में आपने कहा है, तो मध्य प्रदेश में congress के नेताओं में जैसे ही jitu patwari जी पार्टी अध्यक्ष बने, मध्य प्रदेश congress के नेताओं में भगदड़ चालू हो गई, छिन्न-मिन्न हो गया मध्य प्रदेश का congress का संगठन। तो उसका असर लोकसभा चुनाव में पड़ा और 29 की 29 सीटें भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जाती हुई दिख रही हैं। अब इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ congress की जो ग्राउंड तक या जो नेटवर्क या जो congress कार्यकर्ताओं का या नेताओं का जो एक पूरा एक सिस्टम था, वो चरमरा गया था।
हम्म
तो चरमराने के कारण जो है ना ये नतीजा आपके सामने देखने में आ रहा है। और कैंडिडेट जो है ना, congress के जो प्रत्याशी थे वो स्वयं ज्यादा चुनाव लड़े हैं, चाहे कांतिलाल भूरिया की बात करें, दिग्विजय सिंह जी की बात करें, कमलेश्वर पटेल या नकुल नाथ या नीटू सिकरवार या और भी लोग, प्रवीण पाठक।
जी।
तो देखिए जो उम्मीदवार थे सिद्धार्थ कुशवाहा, उन्होंने चुनाव लड़ा है, लेकिन संगठन यहाँ बहुत कमजोर था और bjp का संगठन congress की तुलना में बहुत व्यापक रूप से अपने पैर मध्य प्रदेश में पसार चुका है और मध्य प्रदेश bjp की प्रयोगशाला है। और मध्य प्रदेश का bjp का जो संगठन है वो यदि 2 लाख के अंतर से पिछला चुनाव जीता था उनतीस का, उन्नीस का, 2019 का, तो उनकी कोशिश रही कि हमारी लीड 4 लाख हो जाए।
हम्म
लेकिन congress में इस लोकसभा चुनाव के दौरान भगदौड़ का माहौल था, तो जो भगदौड़ के माहौल के कारण जो है ना एक पूरा congress के कार्यकर्ताओं में जो बचे कुछ कार्यकर्ता और उनकी विचारधारा के लोग थे, उनमें निराशा का भाव हो गया।
जी।
बिल्कुल निराशा का भाव था और कहीं ना कहीं अब मध्य प्रदेश का congress जो है कैडर पूरा, उसको विचार करने की जरूरत है, किस तरह से मजबूती लाने की जरूरत है। अगर फॉर्म में आना है तो कुछ ना कुछ बड़े बदलाव करने होंगे। मैं चर्चा पर दोबारा लौटूंगी, लेकिन देखिए जिस तरह से चुनाव चल रहे थे, लगातार जनता के बीच लोग पहुंच रहे थे और उनसे उम्मीद लगा करके बैठे थे कि जनता उनके पक्ष में वोट डालेगी और उसके बाद जब नतीजे आएंगे तो वो जीतेंगे। लेकिन अब सब इस उम्मीद में प्रार्थना कर रहे हैं और भगवान के दर पर पहुंचे हैं कि अब जनता ने तो अपना फैसला सुना दिया, लेकिन अब सिर्फ भगवान भरोसे ही हर एक प्रत्याशी बैठा है, हर एक पार्टी बैठी है कि अब कुछ चमत्कार जो है वो सिर्फ भगवान कर सकते हैं, सिर्फ भगवान ही अब कहीं ना कहीं उनकी नैया को पार लगा सकते हैं। और देखिए आप हार हारे या जीते, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये होता है कि अगर आपने मेहनत करी है तो उसका नतीजा देखने को मिलेगा। और ये कहा जाता है कि आपकी मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती है। तो देखिए मेहनत हर किसी ने की है, लेकिन भगवान किसके साथ है वो आज जरूर साबित हो जाएगा। रुझान लगातार सुबह से निकल के सामने आ रहे हैं। सुबह से जो प्रत्याशी हैं, जो पार्टी के तमाम दिग्गज नेता हैं, वो भगवान के दर पर पहुंच रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं। और इस पूरे चुनाव में कहीं ना कहीं हमने कई बार भगवान का नाम भी सुना है। तो देखिए बड़ी जानकारी इस बीच आप तक पहुंचा दें। मतदान केंद्र दो सौ अड़सठ पर आ, खराबी देखने को मिली है और मुरैना में सीयू कंट्रोल यूनिट अब खराब हुई है। ये जानकारी बड़ी आप तक पहुंचा दें, जहां पर मतदान केंद्र दो सौ अड़सठ पर खराबी देखने को मिली है और मुरैना में सीयू कंट्रोल यूनिट खराब हो गई है। तो बड़ी जानकारी इस बीच मतदान केंद्र दो सौ अड़सठ पर यह खराबी जो है वो सामने आ चुकी है और कब तक ये खराबी है वो ठीक होती है वो हम आपको बता देंगे, एक बार फिर से अपडेट उसको लेकर के पहुंचा देंगे। तो देखिए चर्चा लगातार हम कर रहे थे और एक बार फिर से संतोष गौतम जी, अगर दो मुख्यमंत्री अपनी सीट नहीं बचा पाते हैं और एक ऐसी सीट जो कि लगातार उसको लेकर के आश्वस्त चल रहे थे, उस सीट को बचाने के लिए कमलनाथ कहीं बाहर नहीं निकले, संपूर्ण मध्य प्रदेश में उन्होंने प्रचार नहीं किया, लेकिन उस सीट को भी ना बचा पाना, ये कहीं ना कहीं congress के अस्तित्व पर बड़ा सवाल उठता है। और आने वाले वक्त में congress की क्या स्थिति रह जाएगी मध्य प्रदेश में, इसको लेकर के पार्टी क्या विचार कर रही है?
देखिए, एक बात तो निश्चित है कि अगर जो जिस प्रकार से रुझान है, अगर यही परिणाम में तब्दील होते हैं तो निश्चित रूप से congress पार्टी के लिए चिंता का विषय है और congress पार्टी को इस पर विचार करना चाहिए। लेकिन congress पार्टी को इसके लिए पिछले छह महीने पहले जाना पड़ेगा, जब विधानसभा चुनाव में उसकी हार हुई थी।
जी।
तो निश्चित रूप से तब से ही कार्यकर्ताओं में एक थोड़ा निराशा का भाव आया था, लेकिन उसके बाद jitu patwari जी के नेतृत्व में काफी मेहनत की कार्यकर्ताओं ने, लेकिन हम कहाँ अपनी बात पहुंचाने में असफल रहे, कैसे असफल रहे, इन सब चीजों का विश्लेषण हम करेंगे।
हम्म ठीक है, लेकिन विश्लेषण करेंगे क्या जिस तरह से आपने एक बड़ी जिम्मेदारी एक युवा नेता के हाथ में सौंपी, jitu patwari को आपने पूरी जिम्मेदारी सौंप दी, तो क्या उसमें भी किसी तरह से बदलाव देखने को मिलेगा? क्या अभी उसको लेकर के भी कोई सवाल उठ रहे हैं क्या पार्टी में?
नहीं नहीं, सवाल ही नहीं। jitu patwari ने जिस खराब परिस्थिति में पार्टी का नेतृत्व संभाला है, उस समय पार्टी बहुत बुरी पराजय का शिकार हुई थी, लेकिन उसके बाद jitu patwari के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं में उत्साह का संचार हुआ और पूरे प्रदेश में कार्यकर्ता jitu patwari के नेतृत्व में एकजुट होकर भिड़ा था।
हम्म ठीक है, तो jitu patwari ने एक बहुत ही ऐसी स्थिति में पार्टी को संभाला, लेकिन पार्टी को अगर बेहतर संभालते तो बेहतर प्रदर्शन भी देखने को मिलता।
चूंकि परिणाम हमारी अपेक्षा।
फिलहाल आप सभी हमारे साथ बने रहिए, आगे भी चर्चा आप खास मेहमानों से हम करते रहेंगे। लेकिन देखिए लगातार Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh आपको पल पल की अपडेट पहुंचा रहा है, हर एक आंकड़ा हर एक नतीजा आप तक पहुंचा रहा है और ऐसे ही आगे भी पहुंचाता रहेगा। लेकिन वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।